Hello friends, welcome to Nand Kishore classes. आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करने वाले हैं अलजेब्रा के शॉर्टकट trick के साथ। तो बड़े ध्यान से सबसे पहले कंसेप्ट समझते हैं कि ये क्वेश्चंस किस कंसेप्ट के हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में x plus one by x equal to two given है और इसकी वैल्यू निकालनी है। यहाँ पर ये जो x plus one by x equal to two given है ना, ये कंसेप्ट समझने की ज़रूरत है। एक नंबर x है, दूसरा उसका रेसिप्रोकल है। तो जब भी किसी नंबर और उसके रेसिप्रोकल का टोटल अगर टू आए तो समझ लीजिए वो नंबर क्या है, वन है। ये मेन कंसेप्ट है, क्योंकि वन का रेसिप्रोकल वन ही होता है और वन प्लस वन किसके इक्वल आएगा, टू के। अब देखो फर्स्ट क्वेश्चन में मैंने जज कर लिया, ओरली कर लिया कि x की वैल्यू वन है, तो इसमें पुट करोगे वन पावर नाइन, यहाँ वन पावर सेवन। अब वन की पावर तो जो मर्जी ले लो वन ही रहेगा। तो that means finally क्या बनेगा, फाइनली वन पावर नाइन लो और यहाँ पे वन पावर सेवन। क्यों लिया, क्योंकि x की वैल्यू मैंने वन पुट कर दी, तो बनेगा यही वन प्लस वन और फाइनल आंसर कितना होगा, टू होगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा, टू आएगा। सेकंड क्वेश्चन देखो, अब सेकंड क्वेश्चन में एक नंबर x बाई वाई दिया है, एक नंबर y बाई एक्स दिया है। अब है तो रेसिप्रोकल ही, टोटल टू के इक्वल है। इसका मतलब मेरे पास x बाई वाई किसके इक्वल है, वन के इक्वल है। क्यों, अगर x बाई वाई वन होगा तो इसका reciprocal y by x भी वन होगा और वन प्लस वन किसके इक्वल होगा, टू के। तो कंसेप्ट तो यही है ऊपर वाला। अब यहां पर अगर x बाई वाई वन के इक्वल है तो मतलब y को इधर वन से मल्टीप्लाई करोगे तो x किसके इक्वल आ गया, y के इक्वल आ गया। हमें क्या निकालना है जी, x माइनस वाई की वैल्यू। जब x और y दोनों इक्वल हैं तो x माइनस वाई, y की जगह पर x भर सकते हो बिकॉज बोथ आर इक्वल, तो ये आएगा ज़ीरो। x और y दोनों इक्वल हैं तो काट के आंसर क्या बनने वाला है, zero. That means second question का आंसर क्या होगा, ज़ीरो होगा। तो आई होप आपको ये कंसेप्ट समझ आ रहा है। और इसके बाद थर्ड क्वेश्चन, थर्ड की स्टेटमेंट पढ़िए। थर्ड में हमारे पास क्या है, a plus one by a minus three, it is equal to five. अब यहां पर अगर वैसे करने लग जाओ तो समझ नहीं आएगा कि ये क्वेश्चन कैसे होगा, लेकिन हमने तरीका पढ़ा है कि नंबर और उसका रेसिप्रोकल, उनकी एडिशन टू अगर हो जाए तो बहुत ईजी है। तो मैंने देखा यहां तो one by a minus three है, क्यों ना मैं दोनों तरफ से थ्री माइनस कर दूं, subtracting three from both sides.
अभी देखिएगा क्या बनेगा। बनेगा क्या कि मैं इधर थ्री माइनस करूंगा, राइट साइड में भी थ्री माइनस किया, बना क्या, राइट साइड तो फाइव माइनस थ्री किसके इक्वल हो गया, फाइव माइनस थ्री मतलब टू ही हुआ ना। अब देखो ए माइनस थ्री एक नंबर है, उसका रेसिप्रोकल ये रहा और दोनों का टोटल किसके इक्वल आ गया, टू आ गया। यही कंसेप्ट बना। एक नंबर और उसका रेसिप्रोकल अगर टू आता है तो इसका मतलब वो नंबर किसके इक्वल है, वन के इक्वल है। बस यही कंसेप्ट है। जैसे यहाँ x को वन लिया था, यहाँ x बाय वाई को वन लिया था, यहाँ a minus three को वन ले लेंगे, तो यहाँ से a की वैल्यू फोर, ये माइनस थ्री उधर जाके प्लस का हो जाएगा। जब a four आ गया, हमें तो a minus one by a की वैल्यू निकालनी है, मतलब one four minus one by four, तो इसको सॉल्व कर सकते हैं आप, क्या बनेगा, its answer will be fifteen by four. यहाँ एलसीएम लेके हमने सॉल्व किया, दैट मीन्स थर्ड क्वेश्चन का आंसर आएगा जी फिफ्टीन बाई फोर। तो आज डिफरेंट कंसेप्ट किया हमने कि अगर एक नंबर और उसके रेसिप्रोकल का टोटल टू दिया हो, समझ लो वो नंबर वन के इक्वल है। ऐसे क्वेश्चंस competitive exams में आते हैं और हंड्रेड परसेंट आपके लिए ये बेनिफिशियल होंगे। आप इसकी प्रैक्टिस कीजिए और अगर आपको आज ये कंसेप्ट अच्छे से समझ आया है, वीडियो पसंद आया है, तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिए। Thank you so much.